Hello everyone, welcome to book hoppers. आज हम ए और एन का यूज़ करना सीखेंगे। जैसे कि आप जानते हैं, इंग्लिश में टोटल हमारे फाइव वोवल्स होते हैं, जो हैं A E I O U. ये हमारे वोवल्स होते हैं और बाकी ट्वेंटी वन हमारे कॉन्सोनेंट होते हैं। जो वोवल्स के साथ में शब्द शुरू होता है तो हमें ध्यान देना है वोवल्स के साउंड पर। जिस साउंड में वोवल वर्ड में वोवल का साउंड आएगा उसके साथ में हम एन का इस्तेमाल करेंगे और जिसके साथ में वोवल का साउंड नहीं आएगा उसके साथ में हम ए का इस्तेमाल करेंगे। जैसे एप्पल, एप्पल ए से शुरू होता है और इसके साउंड भी आ का आता है, यानी कि वोवल का साउंड है, इसके साथ में हम एन लिखेंगे। और एलिफेंट, एलिफेंट भी हमारा ई से शुरू होता है जो कि एक वोवल है और इसके साथ में भी हमारा एन आएगा। उसके बाद है इंकपॉट, आई से शुरू होता है और इसके साथ में भी हम एन लिखते हैं। उसके बाद ऑरेंज, ऑरेंज भी एक वोवल है और इसके साथ में भी एन आएगा। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला के साथ में भी हम एन का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन जब बात करते हैं यूरोपियन की, ये शब्द शुरू होता है ई से, लेकिन जो इसका साउंड है वो आता है य का, और य कोई वोवल नहीं है, तो हमको ध्यान देना है साउंड पर, और इसमें से हमारा वोवल का साउंड नहीं आता तो इसलिए हम इसमें आ लिखेंगे, ठीक है। उसी तरीके से जिस भी चीज़ में हमारा वोवल का साउंड आएगा, जिस वर्ड के साथ में वोवल का साउंड आएगा उसके साथ में हमको एन लिखना है, बाकी के साथ में हमको ए लिखना है। जैसे M L A, M L A हमारा एम से शुरू होता है, लेकिन जो इसका साउंड है वो आता है एक वोवल का साउंड अ, एम एल ए, एम अ से शुरू होता है, इसलिए हम इसमें लिखेंगे एन। एम हमारा वोवल नहीं होता, लेकिन हमको फोकस करना है साउंड के ऊपर, तो इसलिए हम इसमें एन लिखेंगे। उसके बाद है आवर्स, आवर्स में भी हमारा एच है, लेकिन जो साउंड है वो एच का नहीं आता है, उसमें अ का साउंड आता है, इसलिए हम इसमें भी एन लिखेंगे। नेक्स्ट हमारा है टीचर। टीचर हमारा टी से शुरू होता है, कोई वोवल का साउंड नहीं है, इसलिए इसमें हम अ लिखेंगे। नेक्स्ट है सॉल्ट, सॉल्ट में भी हम अ लिखेंगे। उसके बाद है शुगर, शुगर में भी हम अ लिखेंगे। चेयर हमारा सी से शुरू होता है, इसमें हम अ लिखेंगे। उसके बाद है यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी हमारा शुरू होता है यू से, लेकिन इसका साउंड आता है य का, वोवल का साउंड इसमें नहीं आता है, इसलिए हम इसमें भी आ लिखेंगे, एन इसमें हम नहीं लिखेंगे। एग, एग में हम एन लिखेंगे।
उसके बाद है एंजल, एंजल में भी हम एन लिखेंगे। उसके बाद है बॉक्स, इसमें हम अ लिखेंगे। फिर है विलेज, विलेज में भी हम अ लिखेंगे। उसके बाद है वुल्फ, वुल्फ में हम व का साउंड आता है, अ लिखेंगे। हमको फोकस साउंड पर रखना है। डॉग, डॉग में ड का साउंड आता है, डी, डी से शुरू होता है, इसलिए हम इसमें अ लिखेंगे। जेब्रा, जेब्रा में भी हम अ लिखेंगे। उसके बाद है पिक्चर, जो कि पी से शुरू होता है, इसमें भी हम अ लिखेंगे। उसके बाद है इरेजर, इरेजर में हम क्या लिखेंगे? इरेजर में हम एन लिखेंगे। तो बेसिकली हमको फोकस करना है वोवल के साउंड पर। जिस वर्ड में से वोवल का साउंड आएगा वहाँ पर हम एन का इस्तेमाल करेंगे, और जहाँ पे हमें वोवल का साउंड नहीं आएगा उस वर्ड के साथ में हमको ए का इस्तेमाल करना है। तो ये ऐसे ही हमको ए और एन का यूज़ करना है। I hope आपको ए और एन का यूज़ समझ में आ गया होगा। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ओके बच्चों, बाय।